देखिए, तेजस्वी यादव बेरोजगार हो गए हैं और मुझे लगता है कि अब उनको आरोप के अलावा कुछ नहीं है। सिर्फ और सिर्फ उनका एक ही काम रह गया है कि हम आरोप लगाते रहें, सत्ताधारी दल पर आरोप लगाते रहें। कहे कि जिस तरह से सत्ता में रहे, सत्रह महीने सत्ता में रहने का मौका मिला और जिस तरह से सत्रह महीने में उन्होंने लूट मचाने का काम किया, इन्हीं से जुड़े हुए लोग, इनके पीएस तक का नाम आ रहा है, ये लोग षड्यंत्र करके पेपर लीक कराने में लगे हैं और सरकार को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। सबसे बड़ी बात है कि जिस तरह से जनता ने रिजेक्ट कर दिया है, अब इनको लगता है कि फिर एनडीए की सरकार मजबूती से चल रही है, जनता में पूरी तरह पैठ बढ़ते जा रहा है, तो आने वाले समय में जनता और खारिज करेगी, इसलिए ये तरह तरह के षड्यंत्र कर रहे हैं।
नीट पेपर लीक मामले पर पूरे देश भर में बवाल मचा हुआ है। इसके तार एक के बाद एक तार जो है वो बिहार से खुलते नजर आ रहे हैं। बिहार में हर रोज नए नए खुलासे सामने आ रहे हैं। सत्ता पक्ष के तरफ से विपक्ष के भी कनेक्शन बताए गए तो विपक्ष लगातार सत्ता पक्ष पर आरोप लगा रहा है। राष्ट्रीय जनता दल लगातार सोशल मीडिया के माध्यम से BJP पर सवाल खड़े कर रही है। तेजस्वी यादव और राज, राजद की तरफ से ट्वीट कर कहा जा रहा है कि पेपर लीक आपकी सरकार में, सीबीआई पर हमला आपकी सरकार में और जंगल राज पर का जो आरोप है वो किसी और पार्टी पर क्यों लगाते हैं। हमारे साथ इस वक्त बिहार सरकार के मंत्री नीरज कुमार बबलू जी हैं। आ, क्या कहेंगे सर, जिस तरीके से तेजस्वी यादव और राष्ट्रीय जनता दल की तरफ से नीट पेपर लीक मामले पर लगातार जो है अब BJP और नीतीश कुमार की सरकार पर आरोप लगाए जाने लगे हैं?
देखिए, तेजस्वी यादव बेरोजगार हो गए हैं और मुझे लगता है कि अब उनको आरोप के अलावा कुछ नहीं है। सिर्फ और सिर्फ उनका एक ही काम रह गया है कि हम आरोप लगाते रहें, सत्ताधारी दल पर आरोप लगाते रहें। कहे कि जिस तरह से सत्ता में रहे, सत्रह महीने सत्ता में रहने का मौका मिला और जिस तरह से सत्रह महीने में उन्होंने लूट मचाने का काम किया, जनता के पैसा को लूटने का काम किया, जिस समय माननीय मुख्यमंत्री जी भी कह दिए सदन में कि सत्रह महीने में जो गड़बड़ी हुई है इसकी जांच होगी और दोषी जो भी होगा, बड़ा से बड़ा आदमी सब जेल जाएगा। तो मुझे लगता है कि जेल से बचने का ये उपाय कर रहे हैं, कहीं न कहीं भटकाने में लगे हुए हैं इन चीज़ों को, और एनडीए की सरकार जो मजबूती से चल रही है इसको कहीं न कहीं बदनाम करने का इनका साजिश चल रहा है, कोशिश कर रहा है। इसलिए इन्हीं से जुड़े हुए लोग, इनके पीएस तक का नाम आ रहा है, ये लोग षड्यंत्र करके पेपर लीक कराने में लगे हैं और सरकार को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। सबसे बड़ी बात है कि जिस तरह से जनता ने रिजेक्ट कर दिया है, अब इनको लगता है कि फिर एनडीए की सरकार मजबूती से चल रही है, जनता में पूरी तरह पैठ बढ़ते जा रहा है, तो आने वाले समय में जनता और खारिज करेगी, इसलिए ये तरह तरह के षड्यंत्र कर रहे हैं।
सोशल मीडिया पर वो ये एक आरोप लगा रहे हैं कि एक वीडियो उन्होंने साझा किया है कि सीबीआई के ऊपर जो है हमला किया गया है। नालंदा में सीबीआई जांच करने पहुंची थी और उसके ऊपर जो है हमला किया गया है और वो आरोप लगा रहे हैं कि आपकी सरकार में पेपर लीक हो रहे हैं और आरोप आप लोग जंगल राज का उनकी पार्टी पर लगाते हैं।
देखिए, मैंने पहले ही बताया कि इनके पास सिर्फ आरोप के अलावा कुछ नहीं रह गया। जनता पूरी तरह इनको रिजेक्ट कर दिया है। इनका एक ही काम है तरह तरह का आरोप लगाना, और आरोप इनका एक भी सिद्ध नहीं हो रहा है। आरोप में खुद फंसते जा रहे हैं, जिस तरह का आरोप लगाते हैं उसमें ये खुद उलझ रहे हैं। मुझे लगता है कि यहाँ एनडीए की सरकार है और यहाँ कोई भी गड़बड़ी होगी तो कोई नहीं बचेगा, चाहे गड़बड़ी करने वाला कोई भी हो वो जेल जाएगा, और जो भी गड़बड़ी किए हैं वो जेल जाने के लिए तैयार रहें।
देखिए, एक हम पोस्ट दिखाना चाहेंगे आपको भी और आ, समर्थकों को भी, माफी कीजिएगा दर्शकों को भी। देखिए किस तरीके से राष्ट्रीय जनता दल के सोशल मीडिया पेज पर एक ट्वीट किया गया है जिसमें लिखा गया है इंडियन पेपर लीक। इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तस्वीर है, साथ ही एनडीए के तमाम इसमें नेता नजर आ रहे हैं। ये तस्वीर देख रहे हैं किस तरीके से पोस्ट किया हुआ है।
देखिए, मैं पहले भी कह रहा हूँ कभी ये लोग बेरोजगार हैं और बेरोजगार लोग इसी तरह के षड्यंत्र में लगे रहते हैं, सोशल मीडिया पर षड्यंत्र कर रहे हैं। चुनाव में पूरा षड्यंत्र करने का, अफवाह फैलाने का इन लोगों ने काम किया कि भाई माननीय प्रधानमंत्री फिर से प्रधानमंत्री बनेंगे तो आरक्षण खत्म कर देंगे, तो संविधान खत्म कर देंगे, संविधान बदल देंगे, कि सारे चीज़ों को जनता ने नकार दिया। जब देखा कि जनता ने इनके सारे अफवाह को नकार दिया, तब ये नया नया हथकंडा अपना रहे हैं, नया नया अफवाह फैला रहे हैं, नई नई कोशिश कर रहे हैं। कोई कोशिश इनका कामयाब होने वाला नहीं है, सारा कोशिश इनका फेल हो जाएगा और जनता आने वाले दिन में और पूरी तरह इनको नकार देगा, सदन से भी बाहर करेगा जनता।
एक आखिरी सवाल, क्या लग रहा है नीट पेपर लीक के जो भी आरोपी हैं वो पकड़े जाएंगे, उन पर कार्रवाई होगी?
निश्चित रूप से पकड़े जाएंगे, कार्रवाई भी होगी और कठोर से कठोर कार्रवाई होगी। एनडीए की सरकार में कोई गड़बड़ी करके बच नहीं सकता है, इसकी गारंटी है। यहाँ नीतीश कुमार जी हैं और वहाँ दिल्ली में आदरणीय नरेंद्र मोदी जी हैं। दोनों का ऐसा कैरेक्टर है कि इनके राज में कोई गड़बड़ी करने वाला बच नहीं सकता।
चलिए तो देखिए, बिहार सरकार के मंत्री नीरज बबलू हमारे साथ थे। इन्होंने साफ तौर पे कहा है कि बिहार एनडीए की सरकार में कोई भी गलत करके नहीं बच सकता है। जिसने भी पेपर लीक किया है या जो भी इसके आरोपी है उन पर कड़ी उन पर कड़ी से कड़ी उनको सजा दी जाएगी। अनिकेत कुमार, Bihar Tak, पटना।